हाई गाईज वेलकम बैक डिदे चैनल मैं हूँ शैशांक और मैं रहता हूँ स्विजरलेंड में और हम बनाते हैं वीडियोज अब ट्रैवल और लाइफस्टाइल इन स्विजरलेंड तो यहां पे अभी समर की शुरुआत हो रही है और आज के दिन हम जाने वाले हैं पूरी इन्फोर्मेशन हम आपके साथ शेयर करेंगे तो चलिए फिर शुरू करते हैं वीडियो को तो टिकेट इन्फोर्मेशन के अगर बात करें तो वैसे राइनफॉर्स जो है वह जीवरीक से काफी पास है बस एक घंटे का रस्ता है तो आप ट्रेन से वहां पे इसली पहुँच सकते हैं अगर आपके पास में स्विस पास है तो यह पूरी जर्नी आपके पास में इंक्लिड होगी आपको कोई अलग से टिकेट खरीदने की जरुवत नहीं होगी बट अगर आपके पास स्विस पास नहीं है तो आप एक डे पास खरीद सकते हैं विच इस अब other spots जो कि थोड़े दूर है किस वज़े से थोड़े कॉसली हो जाते है तो गाइस हम पहुंच चुके है राइन फॉल्स पे तो जूरी के जबिसे हम ने पकड़ी थी तो इसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा और आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहां पर रेइन फॉल्स है तो इसकी जलक देखिए कितना पूरा ग्रीन ब्लू वाटर है और बहुत बड़ा वाटर फॉल है तो चलिए फिर चलते हैं आगे और दिखाते आपको आईगा तो स्टेशन से आगे आते ही आपको सामनी लिफ्ट दिखेगी तो लिफ्ट के एंट्री फ्री होती है और इससे आप उपर जा सकते हैं और उपर में कासल है लिफ्ट से बाहर आते ही आपको यह कासल का विव आएगा और यहां से हम अब वॉक करते हुए जाने वाले हैं एक दूसरे साइट के और अब उपर आने के बाद में आक्री पास ऑप्शन है एक तो आप टिकेट लेके दूसरे साइट पर जा सकते हैं जो बोट से जाते हैं या तो फिर आप इसके सामने से वाक करते हुए इस वेसे जाना पड़ता है तो अगर आप वॉक कर सकते हैं मेटर गांट जाते हैं पर आप कर सकते हैं या फिर आप बोट से डारेक्ली जाएंगे दूसरे साइट पर मैंने ले लिए शॉटकट में आगया आगया ये लोग दिखे से आ रहे हैं जब आप आप करते हो आते हैं तो आपको मिलता है ये बिरिच और इस बिरिच पैसे देखिए क्या आप आप क्या आप और आप काची सबस्थेश बगे और इस वे पे चलते हुए आपको आते जाएंगे ऐसे जबरदस्त व्यूपॉइंट्स जहां पर ठेर सारे लोग अपनी फोटो किछ रहे होंगे तो हम वहां पे थे हम वहां से चलते हुए इस ट्रैक पे से हम अभी यहां पर आएगें और हम वहां जाने होने हैं जाएधा कि टो ही के बस्ता है कि पुग बांट कि तो है मेरे पीछे आप राइन फॉल्स का व्यू देख सकते हैं तो अभी आपको यहां पर रुखके ना मैं थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि यहां पर क्या क्या एक्टिविटीज हैं सबसे पहली छीज लए चीज है कि हमने वहाँ से शेपा एे छलॉफ सिटेशन जहांपे मैं त Maur Bin में वहां करते हुए आए हैं और यहां पर यहां पर आगे में यहां पर बॉटिंग अटिविटी का तो यहांपे चार पांच रूटिंग कर सकते हैं कि आपको कौन सा रूट कवर करना है और बीच में आप देखेंगे तो राइन फॉल्स के यहां पर एक और स्पॉट है विविंग पॉइंट जहां पर आप बोर्ट से जा सकते हैं सिर्ट कि यह जो बोर्ट से आपको एकडम फॉल्स के पास ले जाती है तो खुड़ा सा पर पानी के चीटे वगएर भी उड़ती है तो अगर आपके पास नैपकिन या टॉबल्स वगएर तो तो ही जाईए वरना तो आप गिले हो जाएंगे वहां पर लास्ट टाइम आप गए थे इस वार जाना अब सबयां तो बैर कि मैं अपर देख सकते हैं यह लग लग कलर की बोट हे तो हर एक बोट का अपना रूट है तो वह अपको उस तरह से यहां पर गुमाते है वैसँ पूरा डिस्क्र announcements ब्सक्राइए देंगेड कर था हिंब्स प्रूम् फॉलो किया है आप वैसे ही पाथ फॉलो कीजिए क्योंकि चलते हुए आने में जो ब्यूटी दिखती है वह बहुत बढ़िया देखती है या फिर शॉटकट यह था जहां से हम स्टेशन से आये थे वहीं से आप बोट पकड़के इस पॉट पे आ जाए ताकि आपको यह पू उतरके फिर यहां से लिफ्ट लेके हम उपर जा सकते हैं कासल की और लिफ्ट जो है वो फ्री होती है तो आप वैसी आ सकते हैं और आप इंट्रेस्टेड है तो आप फिर यहां पे कासल घूम सकते हैं या फिर यू के उपर से ब्रिच क्रॉस करते हुए पूरा ऐसे घूम क यहां तक आती है और यहां पर कुछ activities होती है जैसे boating की भी यहां पर activity होती है अगर आप walk नहीं कर सकते हैं तो आप train station से नीचे उतर के यहां से boat ले सकते हैं वो boat आपको इस spot पर लेके आएगी और फिर इस spot से आप अलग-अलग boats book कर सकते हैं जो आपको इस viewing point के पास ले जा करे भी ला सकते हैं और यहां पर बैटके family के साथ enjoy कर सकते हैं और यह इस रास्ते में वैसे WC वगरा सब कुछ है तो कुछ problem नहीं होती है हमने अभी टिकेट ले ली है इस टिकेट सेंटर से रेड रूट की तो अब रेड वाली boat से हम वापस जाएंगे हमारे station पर इस मैप में आप अलग-अलग boat के routes देख सकते हैं हर एक route के लिए अलग-अलग charge होता है यहां से अब हम पहुत जाएंगे हमारे वापसी के station पर जहां से हमें मिल जाएगी train Zurich HB के लिए तो इसके साथ हमारा यह rainforest का सफर खतम होता है और यह जो spot है यह बहुत ही amazing है तो अगर आप आते हैं Switzerland तो I would definitely recommend कि आपको यहां पर आना चाहिए और आपने जो यह day pass लिया था इसमें आप बाकी कुछ और sports भी cover कर सकते हैं जैसे की utility bug तो अगर आपके पास और time बचा है तो आप यहां से फिर utility bug भी जा सकते हैं वो भी इस pass में included है या फिर आप rappers भी जा सकते हैं जहां पे Zurich Lake से एक cruise जाती है वो भी बहुत शानदार होत तो इस वीडियो को कर दिजे like तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तिल दिन bye bye and take care